मोटरसाइकिल चोरी कर रहे चार चोरों को पुलिस ने धर दबोचा। जिले भर में आए दिन मोटरसाइकिल चोरी की घटना थमने का नाम नहीं ले रही। गोगरी थाना क्षेत्र के बहादुरपुर गांव से मोटरसाइकिल चोरी कर मोटरसाइकिल लेकर भाग रहे चार चोरों को गांव वालों ने पकड़कर पुलिस के हवाले किया। बहादुरपुर गांव के मणिकांत यादव के पुत्र सुनील यादव ने गोगरी थाना में आवेदन देकर कहा कि रात्रि बारह बीस बजे मैं अपने घर में सोया था, तभी कुत्ता का जोर जोर से हल्ला होने लगा तो कुत्ते के हल्ला सुनकर मेरी नींद टूट गया। तब घर से बाहर निकलकर देखा तो मेरे दरवाजे पर मेरा भाई अभिषेक यादव का लगा मोटरसाइकिल नहीं है। तभी हम जिधर कुत्ता हल्ला कर रहा था, कुत्ते का पीछा करने गए। देखा चार चोर मेरे भाई का मोटरसाइकिल खींचते हुए जा रहा था, क्योंकि मोटरसाइकिल चालू अवस्था में नहीं था। चोर को देखकर हमने हल्ला करना शुरू किया। हल्ला सुनकर गांव के लोग जाग गए और चारों तरफ से लोगों ने चोर को घेर कर पकड़ लिया। पकड़े गए चोर से उसका नाम पूछा। चोर ने अपना नाम बताया कि चांदपुर निवासी चंद्रशेखर महतो के पुत्र नीरज कुमार, विनोद शाह के पुत्र रुपेश कुमार, गोगरी कुंडी निवासी दिवाकर पांडे के पुत्र अमन कुमार एवं उसरी निवासी सुबोध मंडल के पुत्र कुंदन कुमार बताया। चोर को पकड़ने के बाद हमने अपने मोबाइल से गोगरी थाना को जानकारी देने पर गोगरी पुलिस मौके पर तुरंत घटनास्थल पर पहुंच गए। पुलिस पदाधिकारी को घटनास्थल पर पहुंचने पर चारों चोर एवं चोरी की गई मोटरसाइकिल को पुलिस के हवाले किया। पुलिस ने चारों चोर को अपने कब्जे में लेकर जांच करने लगा एवं चारों चोर को पकड़े पकड़कर थाना लेकर गए। इस मामले थानाध्यक्ष विभा कुमारी ने बताया कि मोटरसाइकिल चोरी के मामले में चार चोरों को पकड़कर ग्रामीणों के द्वारा पुलिस के हवाले किया गया है। गोगरी थाना क्षेत्र में कई लोगों का मोटरसाइकिल चोरी होने की सूचना है, जिसमें चारों चोर को पूछताछ किया जा रहा है। जांच प्रक्रिया पूरी होने के बाद सभी चोरों आरोपी को जेल भेज दिया जाएगा। बीएनपी न्यूज़ के Khagaria जिले से रिपोर्टर मशरूर आलम की रिपोर्ट।